हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sujeet, boutique Gyan YouTube channel पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपसे शेयर करने वाले हैं Tailoring Chalk के बारे में डिटेल में जानकारी। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, इसमें जो ट्रिक्स हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों, ये है Tailoring Chalk. इसे Tailors Chalk या Tailor's Marker कहा जाता है। फैब्रिक के ऊपर मार्किंग करने के लिए इन चॉक को यूज़ किया जाता है। स्टिचिंग टूल में ये सबसे इम्पोर्टेंट टूल है। मार्केट में आपको इसकी कई सारी वैरायटीज़ मिलेंगी। अगर हम इसके प्राइस की बात करें तो ये मार्केट में आपको दो रुपये से चार पाँच रुपये तक एक चॉक आपको मिलेगा। कुछ चॉक हार्ड तरह के होते हैं, कुछ मीडियम होते हैं और कुछ स्मूथ चॉक होते हैं। हार्ड चॉक को चलाते समय आपको दिक्कत आ सकती है और जो स्मूथ चॉक अगर आप फैब्रिक के ऊपर चलाएंगे तो चलाते समय अगर आपसे गलती से भी कुछ ज़्यादा प्रेशर उसके ऊपर गिरता है तो वो जल्दी ही ब्रेक हो जाते हैं। तो मीडियम चॉक ही आप प्रेफर कीजिए ताकि वो आपको चलाते समय उसमें आपको कुछ दिक्कत ना आ जाए। दोस्तों, अगर हम इन चॉक के बॉक्स के बारे में बात करेंगे तो इस तरह इसका ये छोटा बॉक्स होता है, इसमें दस चॉक आपको मिलेंगे। और कलर की बात करेंगे तो कुछ बॉक्स होते हैं वो एसोर्टेड कलर के होते हैं या हम उसे मल्टी कलर भी कह सकते हैं। कुछ बॉक्स सिर्फ blue, red, yellow, white, pink colour में भी आपको मिलेंगे। इन बॉक्स के बीच में ये जो चॉक है, हर दो चॉक के बीच में आपको थर्माकोल मिलेगा ताकि ये ट्रांसपोर्टेशन में ब्रेक ना हो जाए। दोस्तों, जो आप कटिंग कर रहे हैं, जिस कलर का फैब्रिक है तो हो सके तो उसी कलर का चॉक आप यूज़ कीजिए ताकि इसके ऊपर जो मार्किंग किया जाता है वो जल्दी से मिटता है और बाद में वो दिखता भी नहीं उसके ऊपर। कुछ चॉक में आपको डस्ट का इशू आ जाएगा तो उसके लिए आपको एक काम करना है, एक बाउल में पानी लेना है और उसमें चॉक को आपको एक हल्के से भिगोना है और उसे सूखने को रख दीजिए। तो ये दो से पाँच मिनट में ये चॉक सूख जाता है और सूखने के बाद इसके ऊपर का जो डस्ट है वो बड़े पैमाने में कम होता है। हंड्रेड परसेंट तो कम नहीं होगा, लेकिन लेकिन वो डस्ट ज़रूर कम होगा। दोस्तों, इस टेलरिंग लाइन में या बुटीक लाइन में जो कुछ लेडीज़ है उनके लिए ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। जिन लेडीज़ को कैल्शियम का इशू है वे हमेशा इन चौक का स्मेल लेते हैं या कुछ लेडीज़ इसे खाते भी है, तो इनके लिए मैं हम्बल रिक्वेस्ट करूँगा कि वे यह ना करें, क्योंकि इन दिनों चौक को बनाने के लिए पीओपी, जिप्सम और केरोसिन जैसे चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप इसका बार-बार स्मेल लेंगे या इसे खाएंगे तो इससे आपके शरीर को ज़रूर हानि पहुंचेंगी। तो आपसे फिर से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप ऐसा बिल्कुल ना करें। दोस्तों, इन चौक को यूज़ करने के बाद आपके पास ऐसे इसके टुकड़े बच जाएंगे। अगर हम इसे मार्किंग के लिए यूज़ करेंगे, मान लीजिए हम अभी शोल्डर का मार्किंग कर रहे हैं, तो ये मार्किंग करते समय इसकी जो लाइन आती है वो काफ़ी ब्रॉड आ जाती है, तो इसमें हमारे शोल्डर का मेजरमेंट भी बढ़ जाता है, या आप गले का मार्किंग कर रहे हैं तो गले का भी मार्किंग बढ़ जाता है। तो हो सके तो आप ऐसे टुकड़े होने के बाद इसे यूज़ ना करें। अगर आपको इसे यूज़ ही करना है तो इसके लिए मैं भी आपको एक टेक्निक बताता हूँ जिससे आप अच्छे से शार्प कर पाएंगे। इसको आप एक हाथ में पकड़िएगा दो उंगलियों के बीच में, और दूसरे हाथ में ब्लेड लीजिएगा। हम इसे अच्छी तरह फोकस करते हैं और इसे इस तरह से शार्प कीजिएगा दोनों तरफ से, ताकि ये चलने में शार्प हो जाएगा और आप जो लाइन खींचने जा रहे हैं वो ज़्यादा मोटा नहीं होगा। इसका शार्प करने का और भी एक तरीका है। आपके पास कैंची होती है तो एक कैंची लीजिए और ये चौक दूसरे हाथ में लेकर आप कैंची के ऊपर इस तरह अगर घिसेंगे तो भी आपका चौक शार्प हो जाएगा। तो आप इसे शार्प करने के बाद ही ऐसे इन टुकड़ों को यूज़ कीजिएगा।
तो दोस्तों, कैसे लगा आपको हमारा वीडियो हमें कमेंट कीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और भी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, बेल आइकॉन के ऊपर क्लिक करना ना भूलिएगा, तो आने वाले हर नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। Thank you.